फेलो दोस्तों लर्निंग एजुकेशन पर आप सभी कर्षावगत है फ्रेंट आज हम अपके लेकर आया है MPPolice Constable परिक्षा 2021 के लिए Model Paper जी हां दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अभी कुछी समय बाद MPPolice परिक्षा होने जारी है जिसके चलते यहां एक इंपोर्टेंट हो जाता है कि Model Paper को हम सौल करें इसी की दस्टी से हमने Model Paper को तयार किया गया है आपको बता दू फ्रेंड यहां इस सीरीज का Part 1 है ऐसे ही लगबा 5-6 वीडियो हम लाने की कोसिस कर रहे है इस Model Paper में आप MPPolice के साथ साथ MPSI, MPPSC, जैल पहरी या पटवारी जितनी भी MP से Related परिक्षा है उन सभी के लिए यहां काफी हेल्फ होने वाला है या वीडियो तो आप इसे पूरा देखिए तो चलिए एक-एक करके Question को समझते है Question को देखने से पहले आपको बतादू Friend, यदि आप हमारे Channel Learning Education पर आप नए हो तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और notification का बेल दावाना ना भूले चलिए आगे बढ़ते हैं पहला का Question है मत्पदेश में पन्ना निम में से सम्बंदीत है आपको बताना है कि पन्ना किस के लिए जाना जाता है तो इसके राइट आंसरों को फेंड हीरा मत्परदेश हीरा के लिए जाना जाता है देश में प्रत्थम इस्थान है इसका पन्ना तो पन्ना हीरा के लिए जाना जाता है इसका राइट आंस होंगा हीरा एक मात्र ऐसा है मत्परदेश का जीला जहां पर हीरा पाये जाता है चलिए next question पर बढ़ते है next है मत्परदेश में गाय अभिहारन निमी से इस्थान पर है आपको बताना है कि मत्परदेश में गाय अभिहारन किस जीले में इस्थित है यदि गाय अभिहारन की बात की जाए तो यहां मत्परदेश के आगर मालवा आगर मालवा में स्थापी था ये सालरिया गाव है आगर मालवा का एक जीला का सालरिया तो वहाँ पर इस्ती था ये गाय अभिहारन यहां देश का प्रथम गाय अभिहारन है आपको ये भी याद रखना चाहिए तो चलिए नेक्स्ट पर आते हैं नेक्स्ट है मालवा उस्था 2017 कहां आयूजद किया गया था इसका राइट आसम को फिर्ण इंदोर में यही मालवा इस्तो कोई बात की जाए तो मालवा इस्तो तीन जगा पर आयूजद किया जाता है पहला है तो इंदोर दूसरा है उज्जेन और तिरसा मांडू यह तीनों सहर में आयूजद किया जाता है तब इन तीनों को नाम याद कर लीजेगा नेक्स्ट है सिंगा जी उसमीद सक्ती योजना सौरी परियोजना यहां पर इस्तित है आपको बताना है इसमें से सिंगा जी उसमीद सक्ती परियोजना कहां इस्तित है कि यह सिंगा जित आप विद्धुत परीजनों की बात की जातों यह खंडवा में है जो कि नर्वदा नधी परस्तित है तो चलिए नेक्स्ट पर आते हैं नेक्स्ट है सायूक्त राष्ट महासवा के अध्धक्ष गुरूप में चूने जाने वाले पहले भारती थे आपको बता दू फ्रेंड हमने इसमें MP के साथ सत उन परस्णों को भी सामिल किया गया है जो MP पूलिस की परिक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है तो इसका राष्ट आंसर होंगा फ्रेंड विजे लच्मी पंडित विजे लच्मी पंडित ऐसी महिले थी भारती महिले थी जो सहीं तुराठ महासवा में अध्धक्ष चूने गई थी तो इसका राष्ट आंसर होंगा विजे लच्मी पंडित यह काफी इंपॉर्टेंट कोस्चन है काफी बार पूछा गया है चले नेक्स्ट कोस्ट में बढ़ते हैं नेक्स्ट है हर्स वर्धन किस से प्राजाजी पराजीत हुए थे आपको बताना है किसकी द्वारा पराज पराजीत हुए थे हर्स वर्धन तो इसका राइट आंसरों को फैन फुलीकेशन दूती यहां काफी छात्रों को कन्फ्यूज होता है पुलीकेशन पर्थम है या दूती है तो आप उसे दूती करके याद कर लेना क्योंकि पुलीकेशन दूती तो जिसने इन्हें दक्षिन जितने में काफी मुश्किल बढ़ा दी थी और इनसे हर गए थे जिसका राइट आंसरों का फुलीकेशन दूती चलिए नेक्स्ट पर बढ़ते हैं नेक्स्ट है भारत के राष्टपती का कारेकल आपको बताना है कि भारत के राष्टपती का कारेकल कितने वर्सों का होता ह जिसका राइट आंसरों को फेंड पांच वर्स पांच वर्स को हता है राशपरती का कारगाल यदि इनके सपत की बात की जाए तो भारत का मुख्य नियाधिस सुप्रेम केड़ के मुख्य नियाधिस इन्हें अपनी सपत की पत की सपत देलाते हैं चाहित प्रधान मंत्री यहीं बात की जायतों पाच साल कई होता है फो 나हें सपत्रेम को लुद सफेंज आता है लोग शपर में अपने भौमत करता है कि भौमत में है जब तक वो रहते हैं वे संमाने की देखा जाए तो प्रधान मंत्री कभी पांच वर्स्थी होता है कि भैजने हैं है क्या इंधिवर्टे ऊं में chim नंधियों में से एक कौंसी नदी बंगाली खाड़ी में बहती आ बनाने है कौंसी नदी बंगाल में खाड़ी में बहती है या जाकर इसमें मिलती है कि इसका राइट आंसों का ब्रहंपूत्र नदी जो है ब्रहंपूत्र गंगा दोनों ऐसी नदी है जो बंगाल की खाड़ी में गिरती है यदि देखा जाए नर्वदा तो नर्वदा इसे भारत के अगर देखा जाए तो यह काफी इंप्रोटेंट है क्योंकि भारत में एक ऐसी ही नदी है यह कि जो पूर्व से पस्चिम की ओर भेती है और अरव सागर्म गेती है और ऐसी ही दुसरी एक नदी है तापती जो मुल् इन दोनों को याद रखना ये काफी बार पुछा गया है कुश्चन कि नर्वदा नदी और ताप्ति नदी कौन सी नदी है जो पूर से पस्चिम की और भेती है तो इसके राइट आंसर होंगा नर्वदा और ताप्ति और एक और नदी है माही इसके बारे में कभी कम पुछे जाता है पर नर्वदा और ताप्ति दोनों इंपॉर्टेंट है कि चलिए नेक्स्ट पर आते हैं नेश्ट है वित आयो को हर कितने वर्सों में न्यूक्त किया जाता है अब को बताना है यदि वित्यायो के बात की जाए तो यह पांच वर्स पांच वर्स का कारेकाल रहता है यदि राज्यों में देखा जाए तो राचपल वित्यायो को गठन करता है अधि केंद्र के बात की जाए तो राष्टपती राष्टपती न्यूक्त करता है वित्यायो को हर पांच वर्स लिए कि इसकर राइट आंस वोगा पाच वर्स कर नेक्स्ट बताना है असोग निम से संबंदीत है किस संबंदीत है असोग आपको बताना है आपने काफी बार पढ़ाऊंगा असोग के बारे में एक महान समराट कहा जाता है असोग को तो असोग मोरवन से सम्बंदी थे यदि MP से पांटी ओफिस से देखे अगर MP की तो इन्हें साची का इस्पूद साची का इस्पूद जो रायसन जिले में इस्थित है इन्हें की द्वारा बनाए गया है जो बौधि धर्म से सम्बंदी थे ऐसे माना जाता है कि असोग ने भी जब अंतिम समय में बौधि धर्म धारन कर लिया थे इन्हें चलिए नेक्स्ट पर आते हैं नेक्स्ट है हिंडोला महल और जहाज महल दोनों कहां इस्थित है आपको बताना है हिंडोला और जहाज महल तो दोनों मांडू में इस्थित है यह मांडू धार चीले में इस्थित है आपको यह वियाद करना काफी पुचल जा लिया जाता है कि मांडू कहां इस्तित है तो धार में और एक और पूछ लिए जाता है मंदीदीप मंदीदीप में काफी कन्फूजन होता है कि मंदीदीप कहां है तो यह रैसन जीले में है ना कि भुपाल में काफी लोग भुपाल समझते उसे पर वो रैसन जीले में इस्तित है तो आप य याद रखना चली नेक्स्ट पर आते हैं कि नेक्स्ट है कौन सा राज मत्पदेश से अलग होकर बना है आपको बताना है इन में से कौन सा राज मत्पदेश से होकर बना है मत्पदेश का गठन की बात की जाया तो एक नवंबर प्राज मत्पदेश का गठन हुआ था जब साथ में जब गठन हुआ था 1956 में तो 36 गड़ ये दोनों राज एक ही में थे लेकिन एक नॉवंबर 2000 को मत्पदेश से 36 गड़ अलग हो गया तो इसके राइट अंसर हो जाएंगा 36 गड़ 36 गड़ ऐसा राज था जो मत्पदेश से अलग होकर बना है अब भी 2000 में यह भी काफी बार पुछा गया है कोस्चन यदि आप MP पुलिस की एक्जाम दे रहे हो तो यह ऐसे कोस्चन देखने को अक्सर मेलेंगे नेक्स्ट है भूपार की जो जामन मजजित है वो किसके दौरा बनाई गई है आपको बताना है इसमें उसके निर्मान करता कोन थे जिसका राइट आंसरों को फेन थर्ड कदसिया बेगम या कहे तो कुदेसिया बेगम बेगम इनके दौरा बनाए गे थै जामामज्जित का निर्मार, चले नेक्ष्ट प्राते, आपके इन्मेस्स पताना है कि कहाँ इस्तित है, किस महासागर यह किस खाड़ी में इस्तित अपको बताना है, अभारत के अगोर बात की जाये तो ऐसे, कहाँ स्तित इसतित है, तो अन्वान निकुबार की बात की जाए तो बंगाल की खाड़ी जो की पूर्वी आला इलाका है डक्षिन पूर्वी कह सकते एक तरह से यहां अन्वान निकुबार है जिसके राज़्दानी पोड ब्लेयर है तो बंगल की खाड़ी में इसक रायटाइं सोंकर के बंगाल की खाड़ी में और अरभ सागर की बात की जाए तो दादर शागर हवेली न्यावन अरभ शागर में इस्तित है और हिंद महाषागर भारत के दक्षिन में स्तित है और प्रसांद महासागर की बात की जाये तो प्रसांद महासागर पूर्वी अले इरिये में आ जाता है जो पुरुत्तर वाल छेता है मिजोरम तिरुपा उस साइड में आता है हिंद्ध प्रसांद महासागर चले नेक्स्ट पर आते हैं भारत के पहले मुसल्मान राश्टपती या कहें तो मुस्लिम राश्टपती कौन थे आपको बताना है मुस्लिम राष्टपती की बात की गई है तो इसके राइट अंसर होंगा जाकीर हुसेन जाकीर हुसेन जी पहले ऐसे बेखती थे जो भारत के पहले मुस्लिम राष्टपती बने यदि भारत के राष्टपती की बात की जाए तो राजेन परसाद राज्यन प्रसाद जी पहले थे जिसका गारेकाल बेक टू बेक दो बार रहा काफी समय तक के ये राश्पती बनने का रिकार्ड भी हैंके पास और इदी बारुद वर्तमान में बात की जाए तो रामनात कोविन रामनात कोविन जी है भरत के राश्पती जो चौधवे क्रम के हैं आप भी क्रम भी याद कर लीजेएगा कभी क्रम भी पुछली जाता है तो यह चौधवे क्रम के है राश्पती रामनात कोविन जी और देखे दो मुहबद हिदातुल्ला ये है मत्पदेश के प्रथम करों उच्छने आले के मुखने आदिस थे ये महबद हिदातुल्ला जो कि मत्पदेश से एपी जरी किलाम भी प्रदार मंतिजी राश्पती बन चुके है चली इतना काफी है इसके लिए अगले कोस्चन पर बढ़ते हैं अगला है भारत का सभीदान सभा की दोहरा अपनाया गया था या कहें तो भारत की सभीदान कब अपनाया गया था आपको बताना है इसमें से 11 गस्म Agost 1945 एक जन्मरी 1950 चशब्वीत जन्मरी 1950 ये 26 नौवंबर 1949 तो इसक कर सभीदान को अपनाया गया था आपकी काफी इसेapersभीद obsol नंवर 1950 को कई बार लोग बार लगा देते हैं 26 जनवर निश्व पचास को लागू हुआ था सभीदान ना कि अपनाय गय था तो 26 नॉवंबर 1949 को अपनाय गय था यह याद रखना आप चले नेक्स्ट कोश्चन पढ़ते हैं कि नेक्स्ट है पंचायती राज की संतुति निम्में से किसके द्वार की गई थी आपको बताना है पंचायती राज जो भारत में चला है पंचायती राज का वो किसके द्वारा किस कमेटी या किस समीती के द्वारा सिपारिस की गई थी इसकी दिसके राइट राइट आ्सवं के बल क्राक्ति थे हैं XV बलंतराय मैहता समी थी जिसने पंचैती राज की शुर्य दी जिसमें त्री इस तर पर पंचैती राज संतूती जैसे है की जिला इस निए यह उस्तर पर जीला पलग पलग पंचायत सिब्सक्रेश सीथ है कि relevant ज़े नेक्श। गांठन पर आते हैं कि अगला है देश में क्वें कौन सा भारत के साथ सीमा साज़त करता है हो आप हो बाता ना है घ्वारत के देश के साथ कौन सा इस देश है जो सीमा साजन नहीं गरता है यहां नहीं पूछा है यह अपनी सीमा को नहीं छूता है कि इसका राइट आंसरां को फेंड महिमार यह जिसे वर्मा भी कहा जाता है यहां पहले वर्मा कहा जाता था महिमार को तो महिमार ऐसा देश है जो भारत की सीमा को नहीं छूता है भागी देखा जाये तो नेपाल और भूटान दोनों छीदे तुसके राइटास होंगा मैं मार अगला है मतपदेश का राज पक्षी आपको बताना है मतपदेश का पूछा है नाकी भारत कक इसका इसके राइट आंसनों को फ्रे फ्लाइकेचर जिसका विग्यानिक नाम है स्ट्छाइन है इसका दूद्राज भी कहा जाता है हिदी हिंदी बात करें तो दूद राज यहां साहा बुल-बुल यह दो नामों से पुकार जाता है इसे इसका आप नाम भी याद कर लेज़ें कर फ्लाइगेचर को की कभी कभार यह ऐसा भी पूछ लिए जाता है कि इसका वेग्यानिक नाम बताइए और राच की अगर उध्याने मिलता है और पूस्प की बात की जाया अगर मत्पधेस में राश्टी पूस्प तो लीली सपेद लीली यह मत्पधेस की राश्ट की फूल है और खेल के बात की जाये तो मल्खम मलखम आयमत्पदेश का राच की खेल जो कि मलखम अकादमी उज्जेन में श्थापित हो रही है इसमें सहुरिस्ट अगर देखा जाये तो सहुरिस्ट खेलाडी को प्रभाज जोसिप पुरुसकार दिया जाता है जो कि 2013 से शुरुवाथ हुथी इसकी तो मलखम के छेतर में दिया जाता है प्रभाज जोसिप पुरुसकार ये भी काफी बार पुछा गया है तब इतना याद रखना इसके अब अगले बढ़ते हैं निम में से कौन सा सहर सोरी सहर आटो मोबाईल उद्धक से सम्मधित नहीं है यहां पर नहीं है पूछा है आप कोस्चन को पूरे देरा पढ़ लीजेगा क्यों काफी बार नहीं लिखा रहता है और हम हां में कि इतना अगर एसे छेत्र है जहां पर आटो मोबाईल से सम्मधित नहीं है लेकिन पितंपूर चेंणाई तो नीचे हो जाता है नीचे अला छेत्र तमिल नाडु चेंणाई पूरे जो महराष्ट में यह भी आटो मोबाईल चेत्र है पितंपूर यह मत्प्रदेश जोकि धार जेले में इस्तित है इन दो से काफी पास में है यह लगवत 340 किलोमेटर पितंपूर आटो मोबाईल के छेत्र के जाना जाता है तो आप पितंपूर याद रखना खासकत चले नेक्ष्ट पर बढ़ते हैं नेक्ष्ट है मत्प्रदेश में गुजरने वाली महत् अब इस प्रस्ण की बात की जाए करकर रेखा मत्प्रदेश को 2024 से होकर गुजरती है कहें तो मत्प्रदेश को दो भागों में डिवाइट करती है यह लगबग 14 जिले से 14 जिलों से होकर गुजरती है यह काफी बार पुछा गया है कि कितने जिलों से होकर गुजरती है तो 14 जिलों से होकर गुजरती है और देशांतर रेखा देखके बाद की जाये तो यह सिंग्रोली सिंग्रोली से गुजरती है अगर भारत की बात की जाए तो करकर रेखा आठ राज्यों से और देशांतर रेखा है यह गुजती है पांच राज्यों से तो यह भी आत रखना यह भी काभी पार पुछा गया है यह दिक करकर रेखा की बात की जाए तो करकर रेखा एक ऐसी रेखा है सिर्फ एसी मात्र एक ऐसी नदी है माही नदी जो कि धार से उसका उद्गम इस्तल है धार में तो करकर रेखर को दो बार काड़ती है माही नदी अब यह याद रखना विस्व में एक मात्र ऐसी नदी है जो माही नदी जो करकर रेखर को दो बार काड़ती है तो यह काफी इंपोर्टन कोस्चन है यह भी जिए नेक्स्ट पर आते हैं नेक्स्ट है छेटपल की इसाब से आपको बताना है बहारत के सबसे बड़ा राज कौन सा है इन में से उत्तरप्रदेश महाराष्ट मद्प्रदेश तिसका राइट आंसम को फेंड उप्यूक्त में से कोई नहीं क्योंकि अगर देखा जाया तो भारत की बात की जाया भारत में तो राजिस्थान पहला नमर पर आता है छेटपल की दस्टी से और सेकेंड नमर पर आता है 3,8252 वर किलुमीटर एक बाफ फीस बोल देता हूं 3,8252 वर किलुमीटर इसका चेटरपल है जो की देश का दूसरे नमर पर आता है दूसरा इस्थान रखता है चेटरपल की साथ में अब याद रखना पहला राजिस्थान सेकेंड है मत्प्रदेश तो आप चलिए नेक्स्ट पर बढ़ने से पहले आपको बता दो फ्रेंड हमारे द्वारा अभी तक जितने भी जी आई टेक मिले है वस्तू को उनका एक वीडियो बनाकर हमने अप्लोड कर दिये गया है कर दिये आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप हमेरे प्लेश्ट मे विडियो है जो कि किसी भी विज समूं के लिए इंपॉर्टेंट है तो आफ उस वीडियो को जरूर देखे है इसमें मत्पदेश की भी जियरी टेसे की कड़़ा कनात को मुरगा जो की जहाब जीले मिला गया है यह काफि इंपॉर्टैन्ट है ऐसी ही क्योश्चे अपको इ तिसके राइट आसम को फेन बेतवा बेतवा नदी पर इस्तित है ओर्चा जो कि ओर्चा टिकंगंबर में आता है और यह बेतवा नदी की बात की जाये तो बेतवा है रायसन मत पत इसके रायसन जीले के कुम्रा गाउ से है कुम्रा गाउस से निकलती है इसको उध्गम क एक उध्गम उध्गम् क्छे तरह और यह farklı में जा करें मिल जाती है सोन नदी भी मर्पदेश की है जो कि अमरकंटक अनुपूर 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 नेक्स टेम मत्पधेश में महत्पूर्ण नदी दीफ है आपको बताना है कौन सा नधी दीफ है जो मत्पधेश में श्तित है तो इसका राइट आंसों को फेंड ओंकारेश्वर जो कि खंडवा में इस्तित है और यह नर्वदा नदी पर ही इस्तित है नर्वदा नदी ओंकारेश्वर महेश्वर यह सभी नर्वदा नदी पर इस्तित है तो इसका राइटांस हो जाएंगा नर्वदे नदी पर और ओंकारेश्वर अब नौरध ही देखे जाए तो यह राष्टि वध्यान है जो कि सागर जीलों में श्तित है नौरध ही वेन गंगा नदी जो कि शिवनी इस निकलती है तो इतना काफ़ी है कि इसकोश्चन के लिए नेक्स्ट कोश्चन पर बढ़ते हैं है नेस्ट न है भारत में राष्टी विघ्ञान दीवस कब मनाई जाता है यह दीवस वाली काफ़ी कोश्चन पूछ लिए जाते हैं तो आप मोस्टली जो Orton होते है एक्जाम की रस्ची से उन्हें आप याद कर लीजिए गया तो इसका राइट अन्सोंग को फिंड 28 फरवरी 28 फरवरी को बनाया जाता है राष्टी विज्ञान दिवस और 30 जनवरी को देखा जाया तो एक कुष्ट निवारन दिवस बनाया जाता है और एक दिसम्बर की बात की जाया तो एट्स दिवस एट्स दिवस बनाया जाता है एक दिसम्बर को तो अभी इस कोस्टन से इतना काफी है अभी इन्हें याद कर ली जागया एक दिसम्बर को एट्स दिवस 36 जनवरी को कुष्ट निवारन दिवस और 28 फरवरी को विज्ञा थापित की गए था शीपुरी में इस्ती था जो माधो राश्टी उध्यान उसकी स्थापना की सुबर से की गई था आपको बताने हैं इनमें से तो इसका राया टांस पर फेन 1998 में इसकी स्थापना की गई थी वेसे कहें तो यह काफी कोस्चन कम मिलते हैं इंपोर्टेन जैसे कि काहना किसी राश्टी उध्यान संजय राश्टी उध्यान इनके बारे में पूछा जाता है तो आप उन राश्टी उध्यान को भी देख ली जए गया कितने अभ्यारण है कौन सा बढ़ा छोटा यह काफी आता है एदि आप ऐसे वीडियो जाना चाहत कि राष्टि अपतिकाल आपने सुना हूं आप अंपकल के बारे में उन्डर कंदीक अप फिल कल वाला आपको जरूर है तो किसके दार्वक की जाती आपको अटाने हिसם जिसके राय टांसों का फेन रास्पती रास्पती की द्वरा राष्टिया पतकल की जाती है जो कि 392 अर्टिकल में 352 सभी अर्टिकल 352 में राष्टिया पतकल की दिया गया है 352, 356, 360 यह सभी एमर्जेंसी से सम्मंदित है अगला है भोपाल में पैदा हुए भारत की नौवे रास्पती का नाम बताई है इसमें आप बताना है कि को ऐसे रास्पती का नाम बताई है जो भोपाल में पैदा हुए है फरिकुद्दिन अली अहमत प्रतीवा पाटिल संकर द्याल सर्मा कैलासनात काटूच इनमें से कौन है जो की भारत की राष्ट पती हुए तरह त्थी याद रख रहे, और अजित देखा जाय है तो इस के इस कोस्चन से आपको बता दो कि अटल विहारी वाचपई जो ब्रदार मंत्री बने थे वो गौलियर के रहने वाले थे वो भी तो आप ये भी याद रख लिएगा ये ये भी कई बार पुछा गया है कोस्चन और शैने पर आते हैं नेस्ट है असोक इस्तम है जिसका से भारत सरकार दॉड़ राष्टी प्रतिक की रूप में अपनाया जाता है ये कहां परिश्टित है ये जो इत्स अप देखते होंगे जो शैर एसा और देते हैं चार शैर वह कहां से लिए गया है जो असोग द्वारा इस्थापित किया गया था यह पूछ लिए जाता है कभी कबार जिसके रायट अंस्वार फिंट सार्नात सार्नात में इस्तित है चोगि असोग द्वारा मौरवन से बनाये गया था यह तो इतना याद रख लिना आप चलिए अगले खुर्ष्टम प्रोजेक्ट टाइगर में सामिल किया गया है इसे भारत में भारत बोले मत्प्रदेश में की बात की जाए तो मत्प्रदेश में छे राश्टी उद्यान ऐसे प्रोजेक्ट टाइगर में चिनल किया गया है उसमा σे एक बाद गड़ोघु prawager उस्थित है सोन कोई ठाइगर रिजर्बन हिर न अभियारन घाटी गाओ की बात की जाए तो गौलियर में श्थी था ये अभ्यारन कहना कहना देखे तो ये राश्टी उध्यान है जो कि सुनी और मंडला दोनों जीले में श्थी था ये और मातपदेर के सबसे बड़ा राश्टी उध्यान है तो इस कौस्चान से इतना काफी है next question पर चलतेई कहलें नेश्ट है पैंच हाइड्रो इल्यक्ट्रिक परयाजणा किन 200 के संयुक्त से परयाजणाहे पेंच किन दो राज्यों के आप राज्य देख सकते हैं कि पेंच हाइट्रो इलेक्ट्रिक पर्यूजना किन राज्यों से समझ दी था है दो राज्ये से मदपदेश व महरास्ट की परियूजन है पेंच हैटरो इलेक्ट्रिक परियूजन है च प्रियूजन पर आते हैं पच्मढ़ी किस जिलन में स्थीत्य आपको बताना है पच्मढ़ी काफी ट्यूरिस्ट क्यों कि देखत एक देखत जायरे से काफी फेमस है पच्छमडी मत्प्रदेश में तो पच्छमडी होसंगाबाद में स्थित है जो कि काफी खुबसुरत यहां का नजा रहा है प्राकृतिक सौंधर यहां का और पच्छमडी में ही दुबगड है जो मत्प्रदेश की हाइस्ट चोटी है जिसकी 1350 मीटर पूटी है हाँ पर तो इतने याद रख लिए गया होसंगाबाद शेत्र में स्थित है पच्छमडी और यहीं से तवा नदी कलती है तवा नदी काली सिंद्द किए नेक्स्ट पर आते हैं भारती सेन आकाद्मी किस सहर में श्ठिद है आपको उताना है सेन आकाद्मी और सेंम blankets किक देहरादुन में इस्तित थे भारती सायने अकादमी तो इसका रायाट आंसर होगा देहरादुन नेश्ट पर आते हैं सव्युक्त राष्ट महासाबा के अध्यक्ष गुरू में चुने जाले भारती यह रिपीट होगा कोस्चन इसका रायाट आंसर था विजय लश्मी पंडित पहली ऐसी महिला था जो अध्यक्ष चुनी गई सव्युक्त राष्ट महासाबा की नेश्ट है भारती रेलोएं ने मत पदेश के किस रेलोएं स्टेशन कर पबंद करने के लिए बंसल गुरूप के साथ एक अनुबंद किया गया यह करेंट के भी कोस्चन है और देखा जाये तो जीगे का भी कोस्चन है क्योंकि भारत का एक मात्र ऐसा रेलो शिशन है जिस कि जो बंसल गुरूप के हातों में सोपक आया है एक तरस से देखा जाया तो प्रावाटेसन है ये सरकार का इस पर अंतराश्ठी इस तरफ इस से तयार किया जा रहा है तो हवीजगान इस्तित है हवीजगान रेल्वेस सिसन है जिसको प्राइबेट के हाथ में सोपक है आप इतने याद कर लीजेगा भुपाल का है यह अब इसमें आपको बताना है 2011 की जन्गरना की अनुस्तर मत्पदेश का सबसे ज्यादा आब आदी वाला जीला बताना है किस मत्पदेश के किस जीले में सरवधिक जन संक्या आपको बताना है तब इतने याद कर लीजेगा सहर जो इंदोर मत्पद इसका इंदोर सहर इसमें काफी जन संक्या देखने को मिलती है और काफी बड़ी सीटी भी है इसे मीनियों मुंबाई भी कहा जाता है या वस्त रुध्योग खेल राजदानी यह सभी नाम से जाना जाता है इंदोर को और यह खान नदी पर इस्तित है इंदोर यहीं से चंबल नदी का उदगा मुस्तिल होता है इतने याद रख लें अब चलिए नेक्स्ट पर आते हैं मत्पदिश की एक मात्र महीला राचपल आपको बताना है मत्पदिश की एक मात्र महीला राचपल जिसका राइट आंसर ह सरला गिरेवाल जो प्रत्थम राचपलती महीला सरला गिरेवाल इसका राइट अंसर हो जाएंगा निम लिखित में से किसे नोबल प्रुसकार प्राप्त नहीं हुआ आपको बताना है इन में से किसे नोबल प्रुसकार प्राप्त नहीं हुआ है अमरत सें, मधर टेरेसा, महतमा गांदी, सीवी रवन तिसका R.A. टानसरों को फेन, महतमा गांधी काफी लोगों को कनफुजिजन होता है कि महतमा गांदी को 노भल पुछकार मिला की निया मिला पर इसका बपको बतातू कि नहीं नोभल पुछकार नहीं दिया ग Kollegin काफी बार नोमिने त्थित हुए यह 3–4 बार इन्हें 노मीनेत किया गया पर दिया नहीं गया यद्थिह अम्रत सेहएं की निश्य की चेत्र में नौबल पू्सक्र दिया गया है और सीशीड़्ी रमन 1928 इन्हें HIMी वहाटिवित की भौतिकी छेत्र में दिये गए था नोबल पुरस्का लेकिन महात्मा गांधी को नहीं दिये गया तो आप याद लेना अगला है लक्षदीब कहां इस्तित आपको बताना है बंगाल की खाड़ी में प्रसान महाशागर में हिंद महाशागर में अरब शागर में ऐसे कोश्चन अभी अंडमा निकोबार के लिए आया था तो आप एक बार महासागर भारत के आसवाच्छ वाले प्रड़ोसी राज्यों के बारे में एक बार देख लेना ऐसे कोश्चन मिल जाते है कभी कभार तिसके राइट हैंसों का फेंड अरब शागर अरब शागर में इस्थित है लक्षदीप यह दि बंगाल की हाड़ी में बात कीज़ें अन्डमा निकोबार और अरब सागर में दादर रव नागर हवेरी भी इस्थित है चलिए भारत की राष्टपर्दी का कारेकाल यह रिपीट हो गए कोश्चन जिसका पांच वर्स था इसका राइट अंसर चलते नेक्स्ट कोश्चन पर आते हैं ससस्त्र सेनं 2012 को मनाए जाता है आप को मताया था दीवस वाले पूष्चन एक को सें देखने देखने को मिली जाता है यदि आप दीवस वाले कस्टन लिए वीडियो हैं तो आप WordPress में बता सकते हैं आपके कमेंट के उपर हम आप वीडियो बना लेंगे दीवेस के उपर भी एक वीडियो तब उसे जरूर बताए तो सास सितंबर को सासत्र सेना दीवेस बनाया जाता है कि चली नेक्स्ट कोस्टन पर आते हैं नेश्ट है मत पॉण डर्जा कब दिया गया पहले बहरत जब सफंद्रुवत सब एक ही थे पार्ट में बटे थे ये बी सी डिव अगरे में तो पॉण राज के दर्जा कब दिया गया आपको बताना है इससे पहले मैंने पिछले प्रस संपुन राज राज का दर्जाद दिया गया और एक नौवेंबर दोजार को 36 अलग अलग हो चुका था इससे यह भी याद रखनेगा अब कि इसका राइट अंस हो जाँगा एक नौवेंबर उन्निस्सों छपपन मरद पदेश का कों सा जीला सरसो और सहित के उत्पादन के लिए पस्रिध्ध को बताना है इन में से कि इसके राइट अंस हो मूरेना जोकि मतपदेश के उत्तर में इस्ति थे भीन मूरेना वाला छेत यहां सरसो की खेटी काफी की जाती है तो इसका राइटांस मुझेंगा मुरेना अगला है 1984 में भोपाल गेस तराजदी से रिष्णी वाली गेस कौन सी थी जब 1984 में तीन से चार दिसम्मर की बात है 1984 को जब भोपाल में कार खाना में गेस ब्लास्ट हुआ था उसमें कौन सी गेस लिख ली लिख ली ती जिसमें काफी नुकसान हुआ था और काफी लोग यहां पर मानी जा चुके थे कौन सी थी तो इसका राइट पर होंगा methyl आइसो साइनएट जिसके जज़े से लोगों को दम घुड़ गया और वह उनकी मिरत्य हो गई तो यह काफी कोस्टन एमपी से चाहे है अधर स्टेड में किसी भी स्टेड में की परिक्ष्छ हो या बड़ी से बड़ी परिक्ष्व में अक्सर पुछा गया है कोई कि काफी भायनक ती या जो ब्लै ब्लास्ट तो इसके आद रखना आपका फी इंपोर्टेंट के उस्टन इतना याद रख लिए कि नेश्ट है ग्रेंड स्लेम ग्रेंड स्लेम किस खेल से संबंदी तो बताना है यह किस खेल से में दिया जाता है ग्रेंड स्लेम प्रतिव गिता तिसके राइट आंसर होंगा टेनिस में दिया जाता है टेनिस के प्रतिव गिता है ग्रेंड स्लेम तो फ्रेंड कैसे लगा वीडियो हमें कमेंट बाक्स में जरूर बताए और अपने सुजाओं भी जरूर दे यहीं वीडिया अच्छा लगा तुसे अधिक से अधिक लोगों तक कि सेयर करें और ऐसे ही वीडियो वीडियो के लिए हमसे जूड़े रहे और इसी टेस सीरीज के चलते आज के लिए आपका एक सवाल है आपको बताना है मत्पदेश में करके रेखा कितने जिल्यों से होकर गुजरती आपको बताना है और भारत के भी कितने राज्यों से होकर गुजरती है आप उन्हें आपको यह भी बताना है तो आप इन्हें कमेंट बॉक्स में जर को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आकेन को दावाना न भूले वीडियो देखने के लिए धन्य बाद थांक्यू